गाइस सड़क में पहुंचते ही खुसकबरी मिल चुकी है 10-12 साल का इंतजार खतम हुआ ऐसे नजारे आपको पहाड़ों में ही देखने को मिलते हैं मस्ट खेत खलियान बास गाइस यह हमारे गाउं में एक ऐसे भाई हैं जो बिलकुल भी नहीं देखते हैं बच्पन से लेकिन अपने सेल्फ एक्सपिरियंस से चलते हैं पूरे रासे और पानी भी लाते हैं हेलो दोस्तों गुड मॉनिंग रादे रादे सुप्रभात शुरू करते हैं आज कर दिन एक ने व्लोग के साथ सबसे पहले तो स्वागत आपका उत्रा खंकिन हसीन वादियों में मेरे नाम है मितने की मेरे गाउं का नाम है तेला जो की रुद्रप्या डिस्टिक में पढ यह है क्योंकि यह मेरे लिए लग की आया था जब भी यह डौग आया उससे मेरे सब्सक्राइबर भी बढ़े और धिरे दिरे मेरे साथ जो भी चीज़ें थी सारी अच्छी होती गई पहले बहुत बेकार सा चलना था यह बंदर लोग ना मानते ही नहीं है खुले आम देख गाइज मम्मी घास के लिए जा रखे और साक्षी कॉली जा रखे बागी घर का काम करना मेरी जिम्मेदारी है और साथ में पत्थर भी सारने मेरे को कुछ पत्थर इसमें सुबह लिया थे तो अभी वह भी खाली करने है गाइज घर का थोड़ा बहुत काम निप्टाने के बाद अब हम निकल चुके हैं डेली वर्क पे या तो पत्थर लाना है और साथ में मम्मी भी वहाँ से घास लिके आ रही होंगी यह रार इंकू का ग क्योंकि भाई पांच-छे मिनट वही वेस्ट कर देता है ऐसे नजारे आपको पहाड़ों में ही देखने को मिलते हैं मस्ट खेत खलियान और उदर मम्मी आ रही है गाइज जो यह वाली बक्रिया यह जंगल में छूट गई थी आप देखो भाई कभी-कभी ऐसा हो जाता है किस्मात अच्छी होती है वरना बाग ले जाने का बहुत जादा डर रहता है पाड़ों में और यह देखो भाई चाची जी का भारा कितना बड़ा है इतनी दूर से लाना पड़ता है गाइज वो तो चाची जी थी मुझे लगा कि मम्मी है बागी देखो भाई बक्री की कि मिल चुकी है 10-12 साल का इंतिजार खतम हुआ और फाइनली हमारे गाउं में अब धीरे-धीरे काम होना सुरू हो गया है अब इस रोड़ पे डामरी करण डल जाएगा तो काफी सही हो जाएगा बहुत डर-डर के बाइक चलानी पड़ती थी देखो गाई सारी जगो सड़क चौड़ी की जारी है उसके बाद डामरी करण डालने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और यह पूर खेत वहां से लेकर हमारा यहां तक है और अब यह पथर भी हमें जल्दी जल्दी उपर ले जाने पड़ेंगे आज तो मैं जादा बीडियो में दिखानी पाऊंगा क्योंकि बीडियो बनाता रहूंगा तो टाइम बहुत जादा वेस्ट होगा क्योंकि अगर यह पथर समय पेनी ले जाये गए तो सीदे जेसी वी वाला नीचे डाल देगा इनको बस बस अराम से बस गाइस यह हमारे गौम एक ऐसे भाई हैं जो बिलकुल भी नहीं देखते हैं लेकिन एक्सपिरेंस इतना है कि क्या बताएं हो गाइस ममी जी भी आ चुकी है यहां पर पहले इतनी खीयत का नुक्सान हो रहा है ना तो हमने मुझा मिला ना कुछ मिला और और खूद रहे उपर उपर के सारा पत्थर देगे ना कितने महंगे डलवा रहे हैं उपर 9000 दोस्तों हमारे जितने भी खेश सड़क चोड़ी करण में कटें यह सड़क हमारे गाउं में आई एक भी मुआवजा नहीं मिला है तो बड़ा बेकार भी लगता है अगर प्लैंस एरिया हो तो गवर्मेंट लाखों करोणी रुपे देती है लेकिन यहां आज आज कलकल इतना नुकसान होने के बाद फिर भी हम लोग खुस हैं क्योंकि हमारे गाउं में सड़क आ चुकी है लाइफ टाइम के लिए फायदा है मला आसपास में हम दुकान भी खोल सकते हैं अपनी वह तो फ्यूचर बताता है क्या होता है लेकिन यह कि सड़क डामरी करण हो रही ह यही बहुत बड़ी बात है हमारी फिरी दीरे सबी लेवर लोग भी काम पे आ गये हैं अब इनकी क्लास भी हम होने हैं सड़क में कुछ भी लाऊ पर भाइय वह सब आम्मारी जिम्हेदारी कहाँ दीखरो तुम वो सारी हमारी जिमेदारी है भाई देख भाद तो मारी है अब गैस मम्मी इतनी दूर दूर के भी वहाँ पे रखवा रही है कि कल सारे वहाई से सार ने अगर कल तक मौगा मिला हमें तो तो दोस्तों ये होता है पहाडी महिलाओं का लालच उमर चाहे 50 साल हो चाहे 80 साल हो लेकिन बुढ़ाबे तक लगे रहते हैं कि हमारे बच्चों के काम आएगा फिर विलाश में बच्चे धोगा दे जाते हैं यह तो मैं ग्यान की बात बोला हूँ आपर तुम कौन से कुछ कर रहे हो हमारे लिए यह हर बच्चे का टायलोग रहते हैं अपने माबाप के लिए बड़ जो जितना भी कर रहा है उतना बहुत ज़्यादा बात है कम से कम रोड साइट भीग तो नहीं मांग रहे हैं आप यह सोच के चलो अपनी लाइफ हमेशा है न उन से कंपेर करा करो जब भी आप उदास होते हो कि हम उनकी तरह तो नहीं है भाई कोई गरवाला नहीं है गरवालों ने भगा दिया है छोड़ दिया है वह एक किसी रीजन के कारण भगाते हैं गरवाले सराभी होगा जुआरी होगा यह देख पानी भरा उसने आराम से हुआनी चे एक बार वावा सुन लेगा तो बता देगा हुआ है इसे कहते हैं भगवान की सक्ति कुछ न कुछ आपके अंदर ऐसा टैलेंट रहता है एक मूवी आई थी नहीं रितिक रोसन की मूवी का नाम मैं भोल रहा हूं उसमें भी अंदाज से लगा की चलना पड़ता है तो यह भाई पिछले 30 साल से पानी भी ले जाते हैं मत अब घर वाले यह नहीं मानते कि अपंग है उसना कुछ काम पर लगा रहता है भाई लोग भी इंतजार करेंगे रिंग को कब आएगा आगया आज तो यह काड़े बांदिया भाई आज ही ममी लेकर जा रही है यह क्योंकि भारा बहुत ज्यादा भारी हो रहा है तो इस वोजह से यह मुझे ले जाने पड़ेगा आज तक कभी उसको टच भी नहीं किया मैंने पर वो बचपन से ही मेरे सर में हेलमेट देखता था ना वो तब से मेरे से बहुत जाला गुस्ता है मम्मी पर भी नहीं बहुगता उतना पर जब से यह मेरे साथ रहते हैं इन पर भी भॉंगने लग गया है जाए सच बताओं तो हमारी लाइफ उतनी हाड नहीं है जितनी हमने बना रखा है क्योंकि देखो भाई इतना काम अगर हम भार कंपनियों में करते हैं मैं हो चाहे मम्मी हो क्योंकि महिलाएं भी काम करती है भार तो उनको बहुत कुछ मिल जाता भाई सेलरी ठीक ठाक मिल जाती इसे भी काफी कि लोग मेरी वीडियो देखते हैं और वो खुद बता दें कि भाई पौड़ी में बहुत ज्यादा प्लाइन है आधिसे ज्यादा पौड़ी तो कोड़वार में बस गया बचे कुछे देरादून में और फिर दिल्ली मुंबई सभी जगा मालब पौड़ी वाले बहुत ज टेंट बना है वो तो पौड़ी के लोग ही जानते हैं पस्त बैटके रूड़ी फोड रहता हम लोग जब भी खाली रहते हैं कुछ ने कुछ काम करते रहते हैं क्योंकि खाली दिमाग सैतान का घर इसलिए अपने आपको जितना ज्यादा हो सके बीजी रखो बाकी एक चकर प्रोल लेने जाता हूँ गाइस फिर किसी दिन काम से फुर्साद मिलेगी तो मस्त आपको संसेट के नजारा दिखाऊंगा इस टाइम मेरे को यह पत्थर भी सारने है और सुबो से हमने लवा चार-पांच चकर तो मारी दी होंगे शिरू और यह यहां अपने शिकार के तलास में आ रखा है यहां पाए जाते हैं जंगली मुर्गे तो यह सुच रहे एकाद हाद लग जाए गाइज अभी संसाइड भी होई गया है और धूब देखो उस पाहाड की और चली गई है हेलो गोड़ बॉई है और शाम के समय हमारे च्छत के आगे से बहुत प्यारा सब व्यू देखने को मिलता है आगी पाहाडों में जो सबसे बड़ी समश्य है वो है नेटवर्क की हम वीडियो 6% 37 मिनट दिखा रहा है मिनट बढ़ते जा रहे हैं आप देखो यहां पर अभी 38 दिखा रहा है यह 49 मिनट हो गया और दोस्तों इसी वजह से मैं अपनी वीडियो शाम को डालता हूं लगा पांच-छे बजे इस टाइम तक अपलोड हो जाती है मैं दिन तक अपनी नहीं करता है एडिटिंग का क्योंकि दिन बर काम करके बहुत ज्यादा थकान हो जाती है हालो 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 गोड़ बॉय आज से गाउं में सड़क डामरी करण का काम सुरू हो गया तो देखो भाई लोग भी अपने-पने काम पे लग गए और मैं उनसे बहुत ज पॉली जा रखे तो बुआ के यहीं रहेगी और वह मेरा दूसरा फॉन लेके जा रखी है अभी जो मैं सूट कर रहा हूं वह साक्षी के फॉन से कर रहा हूं और इस पॉन को देखो बहुत बुरे आल हो गए लगवक तीन साल इसने मेरा साथ दिया अब दीरे-दीरे साथ छोड़ने लगा है तो बड़ा दिल से पुरा लग रहा है कि आप सुभी का बहुत बहुत धन्यवाद यहां तक वीडियो देखने के लिए मिलते हैं आपको अगले नए व्लोग में तब तक के लिए बाद जय देबुमित्रा खंड जय हिन जय भारात